Hello friends, welcome back to Fix Study. मैं Omprakash Rathi वापस आ चुका हूं अपने इस चैनल पर Fixstudy पर। मैं पहले भी आप सबको बता चुका हूं कि मैं Reasoning आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा, जिसमें अब हम टॉपिक वाइज चलेंगे, जिसमें पहला टॉपिक जो Reasoning का होता है बेसिक में, जहाँ से Reasoning की शुरुआत होती है उसे बोला जाता है वर्णमाला परीक्षण। वर्णमाला परीक्षण में क्या होता है दोस्तों, इसमें अपन सबसे पहले जो अंग्रेज़ी वर्णमाला होती है उसकी नंबरिंग, उसके जो अक्षर होते हैं उनमें प्रत्येक का स्थान अपन को पता होना चाहिए कि कौन सा अक्षर कितने नंबर पर आता है, जेड कितने नंबर पर आता है, एस कितने नंबर पर आता है। तभी आप वर्णमाला के जितने भी क्वेश्चन होंगे अकॉर्डिंग टू इंग्लिश जो वर्णमाला होगी अपनी उसके थ्रू। इसमें क्या होगा दोस्तों, पूरी Reasoning जितने भी क्वेश्चन होंगे कोडिंग डिकोडिंग के, वर्णमाला के, परीक्षण के या किसी के भी दिशा के, ए बी से यहाँ तक चलता है, कोई सा भी क्वेश्चन हो सभी किस पे डिपेंड होंगे, अंग्रेजी वर्णमाला में। कभी भी Reasoning में हिंदी वर्णमाला नहीं पूछी जाएगी। कौन सी वर्णमाला पूछी जाएगी दोस्तों, अंग्रेजी वर्णमाला। तो चलते हैं, मैं अब आपको शुरू से जो अपने Reasoning की जहाँ से शुरुआत होती है, कहाँ से वर्णमाला परीक्षण से एंड तक आपको पढ़ाऊँगा, जिसमें मैट्रिक्स आएगी, कैलेंडर आएगा, डाइस आएगा, अपने पास में सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप पढ़ाने का मैं कोशिश करूँगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले अंग्रेजी वर्णमाला की शुरुआत कहाँ से होती है अपने पास में, ए से होती है। ये शुरुआत कहाँ तक जाती है और ख़त्म होती है अपने पास कहाँ पर, जेड पर। तो इसमें टोटल 26 अक्षर होते हैं। कितने अक्षर होते हैं दोस्तों, 26 अक्षर होते हैं। इन 26 अक्षरों का ज्ञान अपन को होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है कि अपन एक एक अक्षर को गिन गिन कर या बोल बोल कर उनकी नंबरिंग याद कर सकें। तो देखिए दोस्तों, ए से एम तक, कहाँ तक, ए से एम तक जितने भी बीच में अक्षर आएंगे, मतलब कहाँ से कहाँ तक, संख्या 1 से संख्या 13 तक जितने भी अक्षर आएंगे उन्हें कौन से अर्धांश में रखा गया है, प्रथम अर्धांश में। ठीक है दोस्तों, फिर आगे एम, एम के बाद कौन आता है अपने पास में, जे, एम के बाद आता है एन। तो देखिए दोस्तों, एन से जेड तक, कहाँ से कहाँ तक, एन से जेड तक, मतलब संख्या 14 से 26 तक जितने भी बीच में अक्षर आएंगे उन सबको किसमें रखा गया है, द्वितीय अर्धांश में। एग्जामिनर क्वेश्चन यही से पूछता है कि प्रथम अर्धांश में पांचवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर कौन सा होगा। तो देखिए दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन जितने भी बनेंगे, प्रथम अर्धांश वाले, दाएं बाएं वाले, अक्षरों के दाएं, अक्षरों के बाएं, या दोनों तरफ दाएं, दोनों तरफ बाएं, ये सारे क्वेश्चन मैं आप सबके कंप्लीट कराऊंगा। लेकिन उससे पहले अपन को इन 26 अक्षरों का क्रम याद होना चाहिए कि कौन सा अक्षर कितने नंबर पर आता है। तो कुछ ट्रिक्स मैंने बनाई है जिनके थ्रू आप इन 26 अक्षरों का जो नंबर है उसे याद कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले एक शब्द बनाया मैंने पूरा ईजोटी। क्या बनाया दोस्तों? ईजोटी। ईजोटी में देखिए दोस्तों, ई आता है पाँच पर, जे आता है दस पर, ओ आता है पंद्रह पर, टी आएगा बीस पर और वाई आ जाएगा अपने पास कितने पर? पच्चीस पर। इस प्रकार ये कितने का गुणज तैयार हो गया अपने पास में? पाँच का गुणज तैयार हो गया। क्योंकि अपन सब जानते हैं कि पाँच के पहाड़े में पहले एक पंजे पाँच आता है, फिर दस आएगा, फिर पंद्रह, फिर बीस और पच्चीस, इस प्रकार ये क्रम चलता रहता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से एक ही शब्द से कितने अक्षर तैयार हो गए अपने पाँच अक्षर अपन को याद हो चुके हैं। उसी प्रकार देखिए दोस्तों, फलर्क्स, फलर्क्स एक शब्द बनाया मैंने, F L R X. F कितने पर आता है अंग्रेजी वर्णमाला में? छः पर, एल आएगा बारह पर, आर आएगा अट्ठारह पर और एक्स आएगा चौबीस पर। इस प्रकार ये कितने का गुणज हो गया दोस्तों तैयार अपने पास में? छः का गुणज हो गया कि यहाँ पर छः, बारह, अट्ठारह और चौबीस कंप्लीट। देखिए दोस्तों, पाँच यहाँ से तैयार हो गए और नौ यहाँ से तैयार हो गए। छब्बीस अक्षरों में से नौ अक्षर आप सबको याद हो चुके हैं। आइए अब आगे चलते हैं, कुछ आकृतियाँ बनाई है मैंने और ट्रिक्स बताता हूँ जिनसे ये सब आपको एक या दो बार बोलोगे जिसमें सब याद हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मैंने सबसे पहले बनाया है यहाँ पर जी। तो जी में देखिए दोस्तों, यहाँ सात की तरह आकृति नजर आ रही है अपन को, सभी को आ रही है, यहाँ पर सात की तरह आकृति नजर आ रही है। तो जी कितने पर आ जाएगा दोस्तों? सात पर आ जाएगा। फिर एच देखिए दोस्तों, एच के यदि मैं दोनों कोनों को मिलाता हूँ, एच के दोनों कोनों को मैंने मिलाया तो किसकी तरह आकृति बनेगी दोस्तों? आठ की तरह आकृति बनेगी। तो एक या दो बार बोलने पर अपने दिमाग में फिक्स हो जाएगा कि जब भी क्वेश्चन में एच आएगा तो अपना दिमाग ऑटोमेटिक बोलेगा कि इसके दोनों हिस्सों को मिलाने पर आठ की तरह आकृति बनती है। उसी प्रकार देखिए दोस्तों, आई आता है नौ पर, कितने पर आता है? नौ पर। इंग्लिश में एक वर्ड बोला जाता है I know, I know. दो या तीन बार बोलेंगे तो इससे फिक्स हो जाएगा कि आई कितने पर आएगा? नौ पर आएगा, इसलिए क्या बोला जाता है? I know. फिर देखिए दोस्तों, दस अपने पास यहाँ से कंप्लीट हो गया, इसलिए मैंने यहाँ पर दस नहीं लिखा क्योंकि जैसे ई में दस पहले अपना कंप्लीट हो चुका है। फिर आगे चलते हैं, दस के बाद किसकी बारी आती है? ग्यारह की। तो देखिए दोस्तों, एक शब्द अपने पास बहुत प्रचलित है, केल्विन बोलते हैं अपन सभी। तो इसमें देखिए भाई के आगे का साउंड रहेगा और 11 लास्ट में साउंड आ रहा है के इलेवन के इलेवन, तो उससे क्या बन गया दोस्तों, केल्विन बन गया। फिर देखिए अगला वर्ड मैंने बनाया आपके सामने, एल कितने पर आता है, बारह पर। तो लालू के कितने बच्चे हैं, बारह बच्चे हैं। इन भाई साहब ने एक क्रिकेट टीम खड़ी कर रखी है और इनके कितने बच्चे हैं, लालू के बारह बच्चे हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, तो एम और एम के बाद क्या आता है, एन। तो एम एन से बनता है मोबाइल नंबर। ठीक है दोस्तों, क्या बन रहा है, मोबाइल नंबर। ये दोनों अक्षर अपने साथ एक ही बार में क्लियर हो जाएंगे कि एम कितने पर आता है, तेरह पर, और एन कितने पर आता है, चौदह पर। तो देखिए मोबाइल तेरह रुपये का है, मोबाइल कितने रुपए का है, तेरह रुपये का है, जिसके नंबर कितने हैं भाई, चौदह है। ठीक है भाई दोस्तों, मोबाइल कितने रुपए का है, तेरह रुपए का है, जिसके नंबर कितने हैं अपने पास में, चौदह नंबर हैं। फिर आगे चलते हैं, पंद्रह यहाँ से क्लियर हो गया मेरे पास में, सभी को बात समझ में आ रही है। पंद्रह कहाँ से क्लियर हो गया, ई जोटी से। तो पंद्रह के बाद किसकी बारी आएगी, अब सोलह की बारी आएगी। तो देखिए प्रीति कितने साल की है, अभी सोलह साल की है। कितने साल की भाई प्रीति, सोलह साल की है। फिर सोलह के बाद चलते हैं अपन सत्रह पर। तो क्यू कितने पर आता है दोस्तों, सत्रह नंबर पर आएगा। याद रखने की ट्रिक क्या है, अपने हाड़ौती में एक कहावत प्रचलित है, जब भी लेडीज़ कहीं बाहर जाती है तो अपन बोलते हैं ना, क्यों सत्रह नखरे कर रही हो। तो यहाँ देखिए दोस्तों, क्यू कितने पर आ जाएगा, सत्रह पर आ जाएगा कि क्यों सत्रह नखरे करते हो। फिर आगे चलते हैं, अट्ठारह यहाँ पर क्लियर हो गया, सभी के दिमाग में मेरी बात क्लियर हो रही होगी कि फलर्क से अट्ठारह यहाँ पर अपन ने कंप्लीट कर लिया। अट्ठारह के बाद किसकी बारी आई, उन्नीस की बारी आती है। तो सुस्मिता कितने साल की हुई, उन्नीस साल की है, इसकी शादी का टाइम आ चुका है अब। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों, उन्नीस के बाद कितने की बारी आएगी, बीस की बारी आएगी। तो यहाँ देखिए एक मैच होता है अपने इंडिया में, टी ट्वेंटी मैच, तो टी से क्या बनेगा, ट्वेंटी बनेगा। मेरी बात आ रही है सभी को समझ में, टी से क्या बनेगा, ट्वेंटी बनेगा। तो अपन को याद हो जाएगा कि टी ट्वेंटी मैच हुआ था। फिर देखिए बीस के बाद इक्कीस, तो अपन सबको पता है कि यू कितने पर आ रहा है, इक्कीस पर आ रहा है। और जो युवा होता है वो कितने साल का होता है, इक्कीस साल का होता है। तो यू से तो क्या बनेगा दोस्तों, युवा बनेगा, और कितने पर आ जाएगा, इक्कीस पर आ जाएगा। इस प्रकार मैंने कुछ ट्रिक्स बनाई थी जिससे अपन जितने भी अंग्रेजी वर्णमाला के सारे अक्षर हैं उनको अपन आसानी से याद कर सकते हैं दोस्तों। और जो कुछ वर्ड रहेंगे उनको एक या दो बार आप पढ़ोगे तो अपन सबको याद हो जाएंगे। इस प्रकार अपन जितने भी वर्ड हैं सबको याद कर सकते हैं। आप आराम से देख सकते हो, किसी में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। एक या दो बार पढ़ने पर ही सारे वर्ड अपन को कंप्लीटली याद हो जाएंगे।
चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने वर्णमाला के प्रश्नों पर। तो देखिए, वर्णमाला में पूछे जाने वाले प्रश्न, वर्णमाला में कितने प्रकार से वो अपन से प्रश्न कर सकता है। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ लिख रखा है आर और आर। तो देखिए यहाँ आर का मतलब होता है राइट। क्या होता है दोस्तों? आर का मतलब होता है राइट और राइट का मतलब होता है दाईं ओर। मतलब क्या पूछेगा वो? दाईं ओर। और एल का मतलब क्या हो जाएगा अपने पास में? लेफ्ट। क्या होता है दोस्तों? एल का मतलब लेफ्ट होता है। लेफ्ट का मतलब क्या हो जाएगा? बाईं ओर। अब वर्णमाला के प्रश्नों को सोल्व करने के लिए सबसे पहले अपन को ये पता होना चाहिए कि अपना दायां हाथ कौन सा है और बायां हाथ कौन सा है। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनको यही पता नहीं होता है कि बायां हाथ कौन सा है तो वर्णमाला में बाएं ओर किस तरफ चलेंगे, दायां हाथ कौन सा है तो वर्णमाला में दाईं तरफ किस ओर चलेंगे। तो मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा, जब तक आप बूढ़े नहीं होगे और बूढ़े होने के बाद भी वो ट्रिक आपको याद रहेगी। चलिए अपने दोनों हाथों को उठाइए। अभी मैं पहले बताता हूँ, ये मेरा दायां हाथ है। कौन सा हाथ है दोस्तों? दायां हाथ है, जिससे मैं बोर्ड पर लिख रहा हूँ। ये कौन सा हाथ है मेरे पास में? बायां हाथ है। अब यदि मैं ऐसे तो मुझे पता रहेगा कि ये कौन सा है दायां और ये कौन सा है बायां, लेकिन मैं आपको घुमा दूं या सिर के बल ज़मीन पे खड़ा कर दूं और फिर आपसे पूछूं कि दायां कौन सा है और बायां कौन सा है, तो फिर वापस आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो सबसे अच्छी ट्रिक देखिए दोस्तों, अपने दाएं हाथ को उठाइए और ऐसे कीजिए मेरी तरह। कैसे करना है? ऐसे। तो यहाँ एक डी की तरह आकृति बनेगी। कौन सी आकृति बनेगी दोस्तों? डी की तरह आकृति बनेगी। कौन से हाथ में? जो अपना दायां हाथ होगा उसमें कौन सी आकृति बन रही है? डी की तरह। उसी प्रकार देखिए दोस्तों, बाएं हाथ में बी की तरह आकृति बन रही है। कौन सी आकृति बन रही है? बी की तरह। तो बी से तो क्या बनेगा मेरे पास में? बायां, और डी से क्या बन जाएगा दोस्तों? दायां। इस प्रकार अपन को कैसे भी खड़ा कर दे, चाहे ज़मीन पर सिर के बल बल खड़ा करे या फिर सीधे खड़े करे, अपन को अपन को पता रहेगा कि जिस हाथ में बी की तरह आकृति बनेगी वो बायां होगा और जिस हाथ में डी की तरह आकृति बनेगी वो दायां होगा। इस प्रकार अपन कभी भी नहीं भूल पाएंगे कि दायां कौन सा है और बायां कौन सा है। तो ये दाएं बाएं की जो बीमारी थी वो ख़त्म हो चुकी है। अब चलते हैं क्वेश्चनों पर। तो देखिए आर और आर, इसका मतलब क्या है कि जब भी अंग्रेजी वर्णमाला में आर का मतलब क्या हो गया दोस्तों? दाईं ओर। मतलब एग्जामिनर जब भी दाईं ओर से दाईं ओर चलने की बोलेगा, कहाँ पर दोस्तों? दाएं से दाएं। तो क्वेश्चन में क्या करना है? बड़ी संख्या में से छोटी को घटाना है। मतलब क्या करना है? माइनस करना है, सीधी सी बात है। उसी प्रकार लेफ्ट टू लेफ्ट चलने की यदि बोलता है, ठीक है ना, कहाँ से कहाँ तक? बाईं ओर से बाईं ओर। तब भी अपन को क्या करना है? दोनों संख्याओं को माइनस करना है, बड़ी वाली संख्या में से छोटी को घटाना है। और यदि एक तरफ तो अपन से बोल दे कौन सा दाएँ ओर चलना है, फिर दूसरी बार में वो किधर चला है अपन को बाएँ ओर चला है, तो दोनों संख्याओं को क्या करना है जो दोस्तों जोड़ना है। जोड़ते ही अपना आंसर डायरेक्ट आएगा, अपन को दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। बस किसमें चेक करना है अपन को अंग्रेजी वर्णमाला में चेक करना है। उसके बाद पहले लेफ्ट की बोल दे फिर राइट की बोल दे कि पहले बाईं तरफ चलो फिर दाईं तरफ चलो, तब भी अपन को क्या करना है जोड़ना है। बस ये चार प्रकार के क्वेश्चन अंग्रेजी वर्णमाला में अपन से पूछे जाते हैं। फिर मैंने एक नोट लिखा है दोस्तों यहाँ पर कि जब भी अंग्रेजी वर्णमाला में राइट टू राइट या लेफ्ट टू लेफ्ट चलने की बोला जाता है तो बड़े क्रमांक में से बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाने पर, क्या बोला दोस्तों मैंने, बड़े संख्या में से छोटी को घटाने पर सीधे ही उत्तर प्राप्त हो जाता है। बस अपन को क्या करना है, बड़ी संख्या में से छोटी को घटाना है। ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी वर्णमाला में अपन चले कि ए बी सी डी दाएँ पर ये आएगा बाएँ पर ये आएगा, ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। तो मैंने एक उदाहरण भी दिया दोस्तों कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से पांचवें अक्षर के बाईं ओर तीसरा अक्षर क्या होगा। ठीक है दोस्तों, तो क्या पूछ रहा है ये बाईं ओर से पूछ रहा है यहाँ पर भी, और यहाँ पर भी क्या पूछ रहा है, बाईं ओर से पूछ रहा है। तो दोनों तरफ क्या पूछा उसने, बायां बायां ही पूछा है अपन से। तो मैंने यहाँ लिखा दिया है यदि दायां दायां पूछे या बायां बायां पूछे तो क्या करना है, बड़े क्रमांक में से बड़े क्रमांक में से छोटे को घटाना है। बड़ा क्रमांक कितना है अपने पास, पाँच, और छोटा कितना है, तीन। तो पाँच मैंने लिखा और तीन लिखा, बड़े में से किसको घटा दिया दोस्तों, छोटे क्रमांक को मैंने घटा दिया है। घटाने पर कितना आया मेरे पास में, दो आया है। कितना आया है दोस्तों, दो आया है। अब बाएँ तरफ की बात चल रही है तो अंग्रेजी वर्णमाला में मैं बाईं तरफ ही चलूँगा, और यदि दाईं तरफ की बात होगी तो अंग्रेजी वर्णमाला में कहाँ से चलेंगे, दाईं तरफ से ही चलेंगे। तो बायां किधर चलते हैं, बाईं तरफ मैंने आप सबको बता दिया है कि ऐसे अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं तरफ चला जाता है, और जबकि इधर एक्स ये dot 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 X Y Z इधर से कहाँ पर चला जाएगा दोस्तों, दाईं तरफ चला जाता है। कहाँ चला जाता है, दाईं तरफ। तो अभी बात चल रही है बाईं तरफ की, तो पाँच में से मैंने तीन घटाया और कितने बचे दोस्तों, दो मेरे पास बचे हुए हैं।
तो देखिए बाईं तरफ से बाईं की बात चल रही है तो बाईं तरफ से दूसरे नंबर पर कौन आएगा, पहले नंबर पर कौन आ रहा है मेरे पास में, ए आ रहा है, और दूसरे नंबर पर कौन आ रहा है, बी आ रहा है। तो बाईं तरफ से अपना आंसर क्या आएगा, बी आएगा। इस प्रकार देखिए दोस्तों, न तो अपन को ज़्यादा टाइम लग रहा है न ही क्या, बिना पेन चलाए डायरेक्ट अपन पाँच में से तीन घटाएंगे और दो बचेगा। अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं तरफ से दूसरे नंबर पर कौन आता है, बी आता है। इस प्रकार अपने पूरे क्वेश्चन धीरे धीरे सारे क्लियर हो जाएंगे और अंग्रेजी वर्णमाला में, वर्णमाला परीक्षण में ऐसा कोई सा भी क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको नहीं आएगा। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अपने क्वेश्चंस पर। मैंने तरीका सभी को बता दिया है कि कैसे सोल्व करना है, कैसे अपन को याद रखना है कि अक्षर के बाईं तरफ कौन सा है, दाईं तरफ कौन सा है। जो अपना बायां हाथ होगा वही अक्षर का बायां होगा और जो अपना दायां होगा वही अपन को दायां मानना है। जैसे मैंने बोल दिया बी के बाईं तरफ, तो ये बायां किधर होगा, बी का इधर होगा ना, क्योंकि बायां हाथ कौन सा है अपना, ये वाला है। और बी के दाईं तरफ तो दायां ये वाला है, तो दाईं तरफ अपन को इधर से चलना है। चलते हैं अपने क्वेश्चनों पर। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से, किधर से दोस्तों, ये याद रखना है, क्योंकि यदि बाएं दाएं में कंफ्यूजन हुई तो क्वेश्चन वहीं गलत हो जाएगा। तो देखिए बाईं ओर से सातवें अक्षर के दाईं ओर पांचवा अक्षर क्या होगा। अब यहाँ तो क्या बोला है उसने, बाईं ओर बोला है, और यहाँ क्या बोला है दोस्तों, दाईं ओर बोला है। तो बाएं का मतलब क्या हो गया अपने पास में, एल हो गया, और दाएं का मतलब क्या हो गया, आर हो गया। यहाँ तो बोला है अपन से सातवां अक्षर और वहाँ पर बोला है अपन से पांचवा अक्षर। तो तीन चार कंडीशन मैंने आपको लिखाई थी कि जब भी आर आर आएगा तो माइनस करना है, एल एल आएगा तो माइनस करना है। जब दोनों अलग अलग होंगे तो संख्याओं को क्या करना है दोस्तों, प्लस करना है, दोनों को अपन को जोड़ना है। मतलब मैं किसको जोड़ूंगा, यहाँ पर देखिए सात को भी जोड़ना है, किसमें जोड़ना है, पाँच में जोड़ना है दोस्तों, किसमें जोड़ना है, पाँच में जोड़ना है। तो पेन चलाने की आवश्यकता नहीं है। सात और पाँच कितने होते हैं अपने पास में, बारह होते हैं दोस्तों। कितने होते हैं टोटल, बारह होते हैं। अब मैंने ऑप्शन भी लिखाए हैं, कंपटीशन एग्जाम यूँ मान लो भी यही चल रहा है। कैसे, या option number A, option number B, option number C और ऑप्शन नंबर डी। डी का मतलब है यहाँ नन ऑफ दिस, मतलब इनमें से कुछ भी नहीं आएगा तीनों ऑप्शन में से। अब देखिए दोस्तों कितना आया अपने पास में, बारह आया है दोस्तों। कितना आया, बारह। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बारहवें नंबर पर कौन सा अक्षर आता है दोस्तों, याद कीजिए अभी मैंने ट्रिक लिखाई थी आपकी कि लालू के कितने बच्चे थे दोस्तों, बारह बच्चे थे। मैंने बोला भी था कि इन भाई साहब ने पूरी क्रिकेट टीम खड़ी कर रखी है। तो ये लालू के कितने बच्चे थे, बारह बच्चे थे तो कौन सा ऑप्शन आएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। इसमें कि सातवें अक्षर के दाईं ओर पांचवा अक्षर क्या होगा? तो सातवें अक्षर के दाईं ओर पांचवा अक्षर क्या होगा दोस्तों? एल होगा। इस प्रकार अपना आंसर क्या आ जाएगा? एल आ जाएगा। दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं अपन। दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं तो देखिए दोस्तों कि अंग्रेजी वर्णमाला में, अंग्रेजी वर्णमाला में प्रथम अर्धांश में, अब मैंने क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाया है, कैसे? मैंने एक नाम लिया है मैं बीच में कि प्रथम अर्धांश। तो देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में प्रथम अर्धांश में बाईं ओर से, किधर से दोस्तों? बाईं ओर से। ये जो शब्द है ये अपन को याद रखना है कि बाईं ओर से आठवें अक्षर के बाईं ओर, वापस कहाँ बोल रहा है दोस्तों? बाईं ओर ही बोल रहा है। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से आठवें अक्षर के बाईं ओर कौन सा अक्षर? तीसरा अक्षर क्या होगा? तो मैंने अभी आपको बताया था कि ए से, कहाँ से दोस्तों? ए से एम तक, मतलब एक से लगाकर तेरह तक कौन सा अर्धांश चलता है? प्रथम अर्धांश। मतलब सीधी सी बात है कि वो अंग्रेजी वर्णमाला को सीधे तरीके से ही पूछ रहा है, बस एक नाम जोड़ दिया, कौन सा उसने? प्रथम अर्धांश। तो देखिए दोस्तों एक से तेरह तक प्रथम अर्धांश चलता है, मतलब अपन को ए से एम तक कोई चेंजेस नहीं करने हैं। तो बाएं ओर यहाँ पर भी बोल रहा है और बाएं ओर यहाँ पर भी बोल रहा है। तो मैंने बोला था ना कि जब भी एल एल आएगा, एल का मतलब लेफ्ट, एल का मतलब लेफ्ट, तो क्या करना है दोस्तों? माइनस करना है। क्या करना है मेरे मित्रों? माइनस करना है। बड़ी संख्या में से किसको घटाना था? छोटी को घटाना घटाना था। ये मैंने आप सबको नोट में लिखाया था। तो देखिए बड़ा कौन है अपने पास में? आठ है, और छोटा कौन है? तीन है। तो आठ में से मैं तीन घटाऊंगा, मेरे पास कितना निकल कर आता है दोस्तों? पाँच निकल कर आता है। तो अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं तरफ से, किधर से दोस्तों? बाईं तरफ से पांचवें नंबर पर कौन आएगा? तो ये एक, दो, तीन, चार और पाँच। पाँच पर कौन आता है दोस्तों? ई आता है। कौन आता है दोस्तों? ई आता है। तो कौन सा ऑप्शन आएगा मेरे पास में? ऑप्शन नंबर बी अपना सही रहेगा। क्या आएगा? ई आएगा। इसी प्रकार अगले क्वेश्चन पर मैं लेकर चलता हूं आप सभी को कि अंग्रेजी वर्णमाला में द्वितीय अर्धांश में, अब थोड़ा सा क्वेश्चन और घुमाया है मैंने और कौन से अर्धांश में ले गया आप सभी को? द्वितीय अर्धांश में। बात कहाँ चल रही है? बाईं ओर। कहाँ पर चल रही है दोस्तों? बाईं ओर। बाईं ओर से पांचवें अक्षर के दाईं ओर। कौन से अक्षर के? दाईं ओर। अब एक बार तो मैंने क्या बोला है इसमें? बाईं ओर बोला है और एक बार बोला है दाईं ओर। कौन सा अक्षर दोस्तों? दूसरा अक्षर क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए द्वितीय अर्धांश की बात चल रही है अपने पास में। कौन सा अर्धांश दोस्तों? द्वितीय अर्धांश। तो द्वितीय अर्धांश मैंने आप सबके सामने लिख दिया है। कहाँ से कहाँ तक होता है? एन से जेड तक, चौदह से कितने तक, छब्बीस तक। कौन सा अर्धांश चलता है दोस्तों? द्वितीय अर्धांश। तो देखिए एन से जेड तक। अब नंबरिंग तो एक से ही स्टार्ट करनी पड़ेगी ना दोस्तों। अब यहाँ पर दिमाग में ये कचरा नहीं आना चाहिए कि एन तो फोर्टीन नंबर पर आता है, चौदह नंबर पर आता है। मैं ओनली काउंटिंग कर रहा हूँ अक्षरों की। तो मैंने लिखा एक दो, मैंने संख्या लिख दी कितने तक, तेरह तक। ठीक है दोस्तों, अब द्वितीय अर्धांश में बायां किधर से होगा, इधर से ही चलूंगा बाईं तरफ। तो इधर बाईं तरफ चलते हैं अपन, फिर किधर चलना है, दाईं तरफ। तो मैंने बताया था कि जब एल और वहाँ पे क्या बनेगा अपने पास में आर, जब दोनों अलग-अलग आएंगे तो क्या करना है अपन को, प्लस करना है। तो यहाँ संख्याओं को क्या कर देंगे दोस्तों, प्लस कर देंगे। तो पाँच में कितना जोड़ना है मुझे, दो जोड़ना है। तो पाँच में दो जोड़ने पर कितना आता है मेरे दोस्तों, सात आता है। कितना आएगा, सात आएगा। तो पाँच में दो जोड़ा मैंने तो सात आएगा। तो यहाँ पर देखिए सातवें नंबर पर कौन आ रहा है मेरे मित्रों, टी आ रहा है। कौन आ रहा है अपने पास में, टी आ रहा है। मैंने यहाँ पर ऑप्शन में इसीलिए नहीं लिखाया था कि किस किस का ध्यान देके पढ़ने पर है या फिर नहीं है। तो एक ऑप्शन यहाँ पर और लिखिएगा आप, कौन सा, ई वाला, नन ऑफ this. तो इसमें देखिए मेरे प्यारे मित्रों, बाईं तरफ से बोला है तो पाँच और उधर बोला है दाईं तरफ से कितना, दूसरा अक्षर। तो अपने पास में टोटल कितने होते हैं, सात होते हैं। और इस द्वितीय अर्धांश में सातवें नंबर पर कौन आता है अपने पास में, टी निकल कर आता है। तो इसका उत्तर क्या होगा मेरे मित्रों, टी होगा। और यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, नन ऑफ this, मतलब इनमें से कोई सा भी आंसर नहीं आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने आप सबको वर्णमाला परीक्षण के जो चार प्रकार के क्वेश्चन थे वो चारों प्रकार के क्लियर करा दिए हैं। ये एक छोटा टॉपिक था, इसमें अपन को क्या करना होता है, बस वर्णमाला की जानकारी दी जाती है और यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कल जो मैं टॉपिक पढ़ाऊँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, वो होगा अपने पास कोडिंग डिकोडिंग, सांकेतिक भाषा। उसमें जितने भी प्रकार की वर्णमालाएं होंगी उन सब का यूज़ होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि जो मेरी अगली वीडियो आएगी उसमें आप सबको जितने भी मैंने आज अक्षर लिखा है वो सब पता होना चाहिए कि ताकि मैं जब भी बोर्ड पर क्वेश्चन लिखूं तो सेकंडों में आप उसका आंसर दे सकें। और आपने जो हमारी वीडियो को इतना सारा प्यार दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार उम्मीद करता हूँ कि आगे भी आप हमें हमारी वीडियो को इसी प्रकार से प्यार देते रहेंगे। और आगे चलने से पहले एक बात जो मैं हर बार बोलता हूँ कि लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। इससे मेरे मित्रों आप भी पढ़ोगे, हम भी बढ़ेंगे। और जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता रहेगा इंस्पिरेशन मैं आपको देता रहूँगा कि Reasoning की तैयारी कैसे करनी है, कैसे उसको कवर करना है। जो अपने पास में बिगनर्स हैं, जो अभी अभी पढ़ना स्टार्ट किए हैं बारहवीं के बाद में, मैं आप सबको वादा करता हूँ कि Reasoning का एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो तुम्हें नहीं आएगा, चाहे वो बी एस टी सी हो, चाहे वो पी टी टी हो या कोई सा भी एग्ज़ाम हो। एक एक क्वेश्चन क्लियर मैं आप सबको यहाँ पर अपने इस यूट्यूब चैनल Fixstudy पर कराऊँगा, जिसमें सारे के सारे क्वेश्चन क्लियर होंगे और 50 में से 50 क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करोगे, विश्वास कीजिएगा। ठीक है मित्रों, चलता हूँ मैं, और लाइक कमेंट शेयर को मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों।